Welcome to another episode of Task Log. इस एपिसोड में मैं ANTLR को ही आगे प्रोसीड करूंगा और जो हमने प्रीवियस दो videos में हम लोगों ने जो चीज़ें देखी अब उसको एक्चुअली इम्प्लीमेंट करके देखते हैं कि एक्चुअली ANTLR का CODE कैसे जनरेट होता है, हम उसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। So without wasting any time let's start. उसके लिए मैं एक जावा का एम्प्टी प्रोजेक्ट क्रिएट कर रहा हूँ। ये ज़रूरी नहीं है कि आप लोग बिल्कुल एक ब्रांड न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट इसके लिए करें। ऑब्वियसली एक ऑलरेडी अगर आप लोग काम कर रहे हैं, कोई ऑलरेडी आपका क्रिएटेड प्रोजेक्ट एग्जिस्ट करता है और आप इसके अंदर ऐसा फीचर डालना चाहते हैं तो वो भी पॉसिबल है। आपने ये वीडियो पूरी गौर से देखनी है, कोई स्टेप मिस मत कीजिएगा। मैं बिल्कुल बेबी स्टेप्स के साथ उसको लेके चलूँगा और अगर आप लोग वो सारे स्टेप्स देख लेंगे तो ये सारी चीज़ें आप बहुत इजीली कर सकेंगे कि न्यू प्रोजेक्ट में किस तरीके से ANTLR को इंक्लूड करना है या एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट में किस तरीके से ANTLR को इंक्लूड करना है, वो सारी चीज़ें आप आसानी से देख सकते हैं। दूसरी एक इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ पे ये भी बता दूं, मैं इस Tutorial में एक एम्प्टी जावा प्रोजेक्ट के साथ स्टार्ट कर रहा हूँ, लेकिन आप इसको मेवन प्रोजेक्ट के साथ भी कर सकते हैं। उसमें जो रिक्वायर्ड जार फाइल होगी वो जस्ट आपको एज अ डिपेंडेंसी उसमें ऐड करनी होगी, लेकिन to keep the thing simple I am not following that path और मैं इसको एक प्लेन एम्प्टी जावा प्रोजेक्ट से ही क्रिएट करूंगा। So let's start. सबसे पहले मैं एक प्रोजेक्ट जो है वो जावा का क्रिएट कर लेता हूं। Let's name it ANTLR demo और JDK 17 मैं यूज कर रहा हूं इसके लिए। क्लिक नेक्स्ट और फिनिश। मॉड्यूल की जरूरत नहीं है, so I don't want to create any module. अब आप देख सकते हैं कि मेरे पास एक एम्प्टी प्रोजेक्ट जो है वो बन गया। अब मैं क्विकली ये करूंगा कि इसके अंदर मैं दो पैकेजेस जो है वो क्रिएट कर लूंगा। सो, एक पैकेज का नाम मैं रख लेता हूं कंट्रोलर और एक पैकेज का नाम जो है वो मैं रख लेता हूं Parser. तो मेरी इंटेंशन ये है कि जो भी मेरा ANTLR का जनरेटेड CODE होगा वो मैं इस Parser के पैकेज के अंदर बेसिकली रखूंगा और जो भी मेरा कस्टम CODE होगा वो मैं अपने कंट्रोलर के अंदर रखूंगा। मैं अब ये करता हूं कि कंट्रोलर के अंदर एक मेन क्लास जो है वो जनरेट कर लेता हूं। Let's name that class as main. वो मैंने क्रिएट कर ली है with public static void main method. और यहां पर अगर अब मैं सिंपली एक आउटपुट स्टेटमेंट लगा के चेक करूं एवरीथिंग इज वर्किंग फाइन और नॉट, और यहाँ पे हम कोई भी मैसेज लिख लेते हैं। Let's type our famous hello world here, save this and run this, और हमारे पास यहाँ पे हेलो वर्ल्ड आ गया। दैट मीन्स कि ये तो चीज़ें चल रही हैं। अब आप इसको इस, इसी तरीके से समझ सकते हैं कि ये ऑलरेडी प्री क्रिएटेड प्रोजेक्ट है। अब इसके अंदर रिक्वायरमेंट आ गई कि जी आपने ANTLR की सपोर्ट डालनी है। अच्छा, उस काम के लिए अब हम क्या कर सकते हैं? सबसे पहले तो मैं ये करूँगा कि जो दो फाइल्स मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर की हैं, एक तो जो मेरा सैम्पल प्रोग्राम है वो और एक जो GRAMMAR है, मैं उन दोनों को यहाँ पर in form of text files create कर लेता हूँ और इसी इसी प्रोजेक्ट में उसको ऐड कर देता हूँ। तो सैम्पल प्रोग्राम के लिए मैं एक टेक्स्ट फाइल क्रिएट कर रहा हूँ। लेट्स नेम इट एज, कोई भी नाम रख लें, मैंने रख लिया है prog.gram, और इसके अंदर मैं अपना जो प्रोग्राम है सैम्पल प्रोग्राम, ये मैं लिख रहा हूँ। ये वही प्रोग्राम है जो आप लोग पहले से देख चुके हैं। एक और फाइल क्रिएट कर लेते हैं जिसमें मैं अपनी GRAMMAR जो है वो स्टोर करूंगा और उसका नाम मैं रख रहा हूं gram.g4। इंपॉर्टेंट ये है कि इसकी जो एक्सटेंशन है वो .g4 रखनी है। और प्रीवियस वीडियो में मैंने जो GRAMMAR आप लोगों के साथ डिस्कस की थी ये वही GRAMMAR है, मैं इसको प्लेस कर रहा हूं यहाँ पर। ओके जी, GRAMMAR भी प्लेस हो गई और ये सारी चीज़ें भी प्लेस हो गई। अब नेक्स्ट स्टेप जो है उसमें मेरे पास अब ये चीज़ आएगी कि मैं जो रिक्वायर्ड जार फाइल है ANTLR की उसको मैं डाउनलोड करूं और अपने प्रोजेक्ट में ऐड करूं। सो, अब हम ये काम कर लेते हैं। जार फाइल डाउनलोड करने के लिए अगर आप इस यूआरएल पे जाएं, I will mention this URL in the description as well, और इसके डाउनलोड के सेक्शन में अगर आप जाएंगे और वहाँ पे आप ANTLR tool and Java target में जाएंगे तो ये पहला जो लिंक है अगर आप इस पर क्लिक करें तो you will be able to download the latest jar file जो कि यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है। अब मैं इस जार फाइल को उसी जगह पे कॉपी करूंगा जहां पे मैंने अपना प्रोजेक्ट क्रिएट किया है। प्रोजेक्ट मैंने कहाँ पे क्रिएट किया है उसको हम यहाँ पे प्रोजेक्ट की प्रॉपर्टीज में जाके लोकेशन से चेक कर सकते हैं। तो ये वो लोकेशन है जहाँ पे मैंने प्रोजेक्ट क्रिएट किया है। इस पाथ को हम कॉपी कर लेते हैं।
और यहाँ पे मैं क्विकली इस पाथ पे आ जाता हूँ तो ये मेरा प्रोजेक्ट खुल गया। अब इसके अंदर वो जार फाइल जो है, जो इस वक्त मैंने डाउनलोड की है, ये वो जार फाइल पड़ी है, इसको मैं कॉपी करके उसमें ले जाता हूँ। सो सिंपली मैंने इसको कॉपी किया और उसके बाद यहाँ पर मैंने इसको पेस्ट कर दिया। और अगर मैं अब अपने Eclipse में जाके रिफ्रेश करूँगा तो मुझे ये जार फाइल यहाँ पे नज़र आ जाएगी। लेकिन ऑब्वियसली अगर इसको मुझे यूज़ करना है तो मुझे इसको बिल्ड पाथ में भी ऐड करना पड़ेगा। तो अब मैं इसको क्विकली बिल्ड पाथ में ऐड कर देता हूँ। लें जी, बिल्ड पाथ में भी ये ऐड हो गई। अब अगला जो काम है वो है इस जार फाइल को यूज़ करते हुए मैं Parser का Code जनरेट करूँ। उसके लिए मैं टर्मिनल विंडो यूज़ करूंगा। अगेन मैं इसी लोकेशन पे चला जाता हूँ क्योंकि इसी लोकेशन पे जार फाइल पड़ी है, तो इस पाथ को मैं कॉपी कर लिया है और टर्मिनल विंडो ये मैंने पावर शेल की खोल ली है and let's go to this path now. और अगर मैं डी I R करूं तो यहाँ पे आपको नजर आ रहा है कि मेरे पास जो Grammar फाइल है वो भी अवेलेबल है और जो जार फाइल है वो भी अवेलेबल है। तो सिंपली इस जार फाइल को मैं रन करूंगा यूजिंग जावा डैश जार और इसको एज एन इनपुट मुझे यही Grammar फाइल को देना है। लेकिन जैसा कि मैंने अभी आप लोगों के साथ शेयर किया कि मैंने एक पैकेज बनाया है Parser के नाम से और मैं चाहता हूं कि मैं अपना Code उस पैकेज के अंदर रखूं, तो बाय डिफॉल्ट मैं ये फ्लैग भी इसमें दे सकता हूं कि Code जनरेशन के लिए जो पैकेज इंपोर्ट करना है या पैकेज की जो इंफॉर्मेशन डालनी है वो किस नाम से डालनी है, तो वो इस नाम से इसने डालनी है। अगर तो कोई मसला होगा Grammar में, अगर आपने Grammar गलत लिखी होगी तो जो ही आप ये कमांड एग्जीक्यूट करेंगे यहाँ पे कमांड लाइन पे आपको इन फॉर्म ऑफ एरर वो चीज़ नज़र आएगी। लेकिन अगर आपकी Grammar में कोई भी गलती नहीं है, सिंटेक्स की गलती की बात कर रहा हूँ, ऑब्वियसली लॉजिकल एरर की बात मैं नहीं कर रहा, सिंटैक्टिकली अगर आपकी Grammar बिल्कुल ठीक है तो इस कमांड की एग्जीक्यूशन के ऊपर आपको कोई भी मैसेज नहीं आएगा। सो, मैंने इसको एग्जीक्यूट किया, कोई मैसेज नहीं आया, that means कि मेरी Grammar बिल्कुल ठीक है, उसमें कोई इशू नहीं है। अब अगर मैं डी I R करूं तो आप देख सकते हैं कि इसने कुछ फाइल्स जो हैं यहाँ पे जनरेट कर दी हैं, कुछ जावा फाइल्स जनरेट कर दी हैं, कुछ टोकन फाइल्स। बेसिकली इसने कुछ Lexer के लिए भी कुछ Code जनरेट किया है और Parser के लिए भी जनरेट कर दिया है। अब मैं वापस Eclipse में आता हूँ, उसको रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट एट डिफरेंट फाइल्स इसने यहाँ पे क्रिएट कर, कर दी हैं। हमें इन फाइल्स को इन डिटेल देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं इस Tutorial में सिर्फ इसका यूजेज बता रहा हूँ, इन डेप्थ या टेक्निकली इसको नहीं देखेंगे और देखने की ज़रूरत भी नहीं है, हमें सिर्फ इसको यूज़ करने का तरीका आना चाहिए। मैं अब इन जनरेटेड फाइल्स को अपने रिक्वायर्ड Parser के अंदर मूव कर देता हूँ।
ये मैंने सारा जनरेटेड कोड इसके अंदर मूव कर दिया, आप देख सकते हैं। अच्छा, अब नेक्स्ट स्टेप आ जाता है कि इस कोड को, जो जनरेटेड कोड है, इसको मैं यूज कैसे करूं। मैं ऑब्वियसली जो जनरेटेड कोड है उसमें किसी किस्म की चेंजेस नहीं करूंगा, तो अगर मुझे कुछ चेंजेस करनी है तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, obviously I will be using inheritance. मैं अपनी एक क्लास या अपने लिसनर जो हैं वो इनहेरिट करूंगा इसके बेस लिसनर्स से, अपनी लॉजिक उसमें इंप्लीमेंट करूंगा और जो मेथड्स मैं ओवरराइट कर सकता हूं वो मैं फिर ओवरराइट करके अपनी लॉजिक उसमें इंप्लीमेंट करूंगा। तो अब मैं आ, अपनी जो प्रोग्राम को देखूं तो उसके अकॉर्डिंगली मैं अपना एक लिसनर जो है वो इंप्लीमेंट कर लेता हूं। तो वो मैं कंट्रोलर पैकेज के अंदर क्रिएट करूंगा। कंट्रोलर पैकेज के अंदर मैं एक क्लास क्रिएट कर लेता हूं और let's name that class my listener. Obviously main method इसमें मुझे नहीं चाहिए, कंस्ट्रक्टर uh, जो है वो मैं इसका क्रिएट कर लेता हूं और इसको मैं इनहेरिट किस क्लास से करूंगा, इसको मैं ये जो Grammar बेस लिसनर क्लास है इससे मैं इसको इनहेरिट करूंगा। सो, मैंने ये क्लास जो है यहाँ से इनहेरिट कर ली। अच्छा, अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं यहाँ पे हाईलाइट कर दूं कि हमने जो Grammar लिखी उसमें हमने डिफरेंट Parser रूल्स यहाँ पे डिफाइन किए हैं जो जिनके नेम स्मॉल केस में है, लाइक स्टेटमेंट है, प्रोग्राम है, असाइनमेंट, प्रिंट, ऐड। तो जो ANTLR ने मुझे कोड जनरेट करके दिया तो उसको यूज करने का बड़ा सिंपल सा एक तरीका ये होता है कि इसके अगेंस्ट उसने कुछ फंक्शंस जो हैं वो जनरेट कर दिए हैं। कुछ फंक्शंस ऐसे हैं जिनका प्रीफिक्स एंटर होगा, कुछ फंक्शंस ऐसे हैं जिनका प्रीफिक्स एग्जिट होगा। तो जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि एंटर वाले जो मेथड हैं, मैं अगर आपको दिखा भी दूं यहाँ पे, फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे एंटर टाइप करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको सारे मेथड नजर आ रहे हैं। Enter, add, assign, every rule के अगेंस्ट भी एंटर है, प्रिंट के अगेंस्ट है, प्रोग्राम, स्टेटमेंट, सब के अगेंस्ट आपको एंटर मेथड नजर आ रहा है। इसका मतलब ये है कि जब आपका Parser चलेगा तो फॉर एग्जांपल उसने ये वाली स्टेटमेंट पार्स करनी है तो इस स्टेटमेंट की पार्सिंग करने से पहले ये वाला मेथड कॉल होगा, एंटर वाला। सिमिलरली आपके पास एक एग्जिट प्रीफिक्स के साथ भी यही सारे मेथड्स अवेलेबल हैं। तो उसका क्या मतलब होगा, बहुत आसानी से आपको समझ में आ गया कि जब हम ये वाली स्टेटमेंट को रीड कर लेंगे उसके बाद मेरा ये एग्जिट वाला मेथड कॉल होगा। अब मुझे जो है कौन कौन से मेथड्स ओवरराइड करने हैं, हमने जितनी स्टेटमेंट्स को यहां पे लिखा है वो तीन टाइप्स की स्टेटमेंट्स हैं। असाइनमेंट है, ऐड की स्टेटमेंट है और प्रिंट की स्टेटमेंट है। तो इन तीनों के जो एग्जिट प्रीफिक्स के साथ जो मेथड्स है मैं उनको यहाँ पे ओवरराइट करूंगा। ये सारा कोड है जी जो कि मैंने इसका माई लिसनर का लिखा है और मैं इसको गो थ्रू करता हूँ। इट्स नॉट सो कॉम्प्लेक्स, बहुत ईजी सा कोड है। तो starting at the very beginning मैंने यहाँ पे एक हैश मैप क्रिएट किया है जिसमें मैं स्ट्रिंग एज अ की ले रहा हूँ और वैल्यू में एज एन इंटीजर ले रहा हूँ। ये मैं क्यों ले रहा हूँ? क्योंकि जो मेरा प्रोग्राम है उसमें मुझे रिक्वायरमेंट मेरी एक नज़र आई है कि उसमें वेरिएबल के नेम्स हैं और उसके साथ उन वेरिएबल्स को कोई वैल्यूज भी असाइंड है। तो मैं ये एक की पेयर की फॉर्म में इसको रखना चाहता हूँ, तो एक हैश मैप में मैं इसको प्लेस कर सकता हूँ। तो that's why I have created this hash map here. और कंस्ट्रक्टर के अंदर मैंने इस हैश मैप को जो है इनिशियलाइज कर लिया है। आफ्टर दैट मैंने असाइनमेंट की स्टेटमेंट को जो है उसका एग्जिट मेथड जो है उसको ओवरराइड किया है। तो यहां तक तो ये ओवरराइड का डिफॉल्ट जो सिंटेक्स है वो आपके सामने है। अब मेरी अपनी जो कस्टम लॉजिक है वो यहां से स्टार्ट होती है, जो कि बहुत इजीली आपको यहाँ पे नजर आएगी। आपके पास यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट जो है अवेलेबल है आपकी जो स्टेटमेंट इसने पार्स की है। अब कॉन्टेक्स्ट से क्या मतलब है कि कॉन्टेक्स्ट में मेरे पास जितने भी लेक्सिकल एनालाइजर के जो रूल्स हैं वो भी अवेलेबल होंगे। लाइक like, वो किस तरह से अवेलेबल होंगे कि इसने अगर कुछ लेक्सिकल टोकन्स पढ़े हैं, लाइक like इस स्टेटमेंट को अगर मैं गौर से देखूं तो आप देख सकते हैं कि इसमें मेरे पास ये दोनों चीजें जो हैं, ये ये लेक्सिकल रूल्स के अकॉर्डिंगली ये नंबर है और ये आईडी है। तो मैं अगर डॉट आईडी डॉट करूंगा तो मेरे पास ये वाली चीज मिल जाएगी मुझे, और अगर मैं कॉन्टेक्स्ट में नंबर को रेफर करूंगा तो मेरे पास ये चीज मिल जाएगी। अब मैंने यहां पे यही किया कि मैंने वेरिएबल का नेम जो है वो गेट किया है पहली स्टेटमेंट के अकॉर्डिंगली। तो अब जैसा कि जो असाइनमेंट स्टेटमेंट है उसके दो वेरिएंट्स हैं। एक वेरिएंट तो मैंने इस प्रोग्राम में यूज किया और एक वेरिएंट मैंने प्रोग्राम में यूज नहीं किया। So let's do that as well कि एक वेरिएंट ये भी तो हो सकता है कि एक मैंने वेरिएबल सी क्रिएट किया और इसकी वैल्यू को मैंने रख दिया कि जो वैल्यू ए में है वही वैल्यू इसमें रखो। तो अब ये दो किस्म के वेरिएंट्स आपको नजर आए, एक पहला वेरिएंट तो ये है और एक दूसरा वेरिएंट ये है। इसमें एक एक वेरिएबल है इस दो में, तो इसमें जो एक एक वेरिएबल है तो अगर आप आईडी करके रेफर करेंगे तो इंडेक्स जीरो पे आपको मिल जाएगा। इसमें दो दो वेरिएबल्स हैं, तो यानी आईडीज का साइज ग्रेटर देन वन है, टू वेरिएबल्स हैं इसमें, और एक जीरोथ इंडेक्स पे पड़ा होगा, एक वन इंडेक्स पे पड़ा होगा। Now after understanding this thing, अब आप ये देख सकते हैं कि दोनों केसेस में मैं जो पहला वेरिएबल है, पहला हमेशा वेरिएबल ही होगा, ये आप देख सकते हैं असाइनमेंट स्टेटमेंट के अंदर जो दो वेरिएंट्स हैं उसमें जो इंडेक्स जीरो के ऊपर हमेशा क्या है, एक वेरिएबल ही होगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पर इंडेक्स जीरो पे कॉन्टेक्स्ट से गेट कर लिया और वो वेरिएबल नेम मेरे पास आ गया। अच्छा, अब ये वेरिएबल नेम के बाद मैंने ये डिसाइड करना है कि मेरी असाइनमेंट स्टेटमेंट के अंदर नंबर ऑफ वेरिएबल्स कितने हैं। तो मैंने उसी तरीके से आईडीज का साइज चेक किया कंडीशनल स्टेटमेंट के साथ, टर्नरी ऑपरेटर भी इसको कह लेंगे हम। तो अगर तो मेरे पास एक से ज्यादा वेरिएबल्स हैं तो अब मैंने वैल्यू जो है वो वो लेनी है। तो अगर आप गौर करें लॉजिक के ऊपर कि मुझे अगर ये वाली स्टेटमेंट आ गई ना मेरे पास, तो पहले मैंने इसको इस किस्म की स्टेटमेंट में कन्वर्ट करना होगा। लाइक मुझे पहले ए की वैल्यू ढूंढनी है, वो हो जाएगी फाइव, तो वो बेसिकली स्टेटमेंट यही बन जाएगी लेट सी बी फाइव। तो इन दोनों चीजों को कंसिडर करते हुए मैं पहले ये कर रहा हूं कि अगर तो मेरे पास नंबर ऑफ वेरिएबल्स एक से ज्यादा हैं तो जो सेकंड वाला वेरिएबल है मैं उस उसको पढ़ रहा हूं। लाइक इस केस में अगर मैं देखूं तो वो ए बनता है ये, तो मैंने ए को पढ़ के इसमें रख लिया। लेकिन अगर दूसरा केस है तो फिर एक वेरिएबल होगा और दूसरा क्या होगा, नंबर होगा। तो अगर इसकी एल्स कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो डेफिनेटली दूसरी चीज में क्या पड़ा होगा, नंबर पड़ा होगा। तो मैंने वैल्यू में वो रख लिया। तो इट मींस कि वैल्यू में या तो एक्चुअल नंबर वैल्यू आ रही है in form of obviously string ही है, लेकिन या तो वो नंबर है या फिर वो कोई वेरिएबल है जिसको मैंने डीकोड करके उसकी वैल्यू निकाल ली। अब उसको डिसाइड करने के लिए अगेन हम एक कंडीशनल स्टेटमेंट यहाँ पे लगा सकते हैं। उसमें भी मैंने यही कंडीशन चेक कर ली कि नंबर ऑफ वेरिएबल्स अगर तो दो हैं या कह लें एक से ज्यादा हैं, तो मैं पहले क्या कर रहा हूं, इस जो हैश मैप के अंदर जो मैंने वैल्यू रखनी है इस की के अगेंस्ट जो वेरिएबल नेम मैंने पढ़ा है, तो मैंने उसके अगेंस्ट पहले जो सेकंड वेरिएबल है उसकी वैल्यू निकालनी है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि अगर मैं इस किस्म की असाइनमेंट स्टेटमेंट यूज करूंगा तो ये ए वाली जो असाइनमेंट है ये पहले हो चुकी होगी, जैसे हमारे केस में यहाँ पे हो चुकी है। तो दैट मीन्स कि इसके अगेंस्ट हैश मैप के अंदर ऑलरेडी वैल्यू होगी। तो इस वजह से मैंने यहां पर पहले उसकी वैल्यू निकाली, अब वो वैल्यू को मैंने उस न्यू वेरिएबल की वैल्यू बना दिया। एल्स के केस में अगर एक ही वेरिएबल है तो उस वेरिएबल में मैंने जो एग्जिस्टिंग वैल्यू मैंने एज अ नंबर पढ़ी है उसको मैंने नंबर में कन्वर्ट करके, क्योंकि मैं ऑब्वियसली हैश मैप में एक इंटीजर रख रहा हूं तो इसलिए मैंने इसको इंटीजर में कास्ट किया है और फिर इसको मैंने हैश मैप में पॉपुलेट कर लिया। Now by looking at this assign method, ये हर तरह की असाइनमेंट को जो है वो अब हैंडल कर लेगा। दो तरह की असाइनमेंट थी, दोनों मैंने यहाँ पे आपको ड्राई रन करके दिखा दी, वो दोनों तरह की असाइनमेंट्स यहाँ पे हैंडल हो रही हैं। अब देख लेते हैं हमारी ऐड की स्टेटमेंट को कि इसमें क्या लॉजिक लगी हुई है। तो इसमें भी अगर आप स्टेटमेंट्स को गौर से देखें तो ये कुछ इस किस्म की स्टेटमेंट्स हैं जो असाइनमेंट स्टेटमेंट में थी। फॉर एग्जांपल इसमें भी दो वेरिएंट्स ही हैं, लाइक like एक हमने लिटरल कांस्टेंट को वेरिएबल में ऐड करके वेरिएबल में ही स्टोर कर रहे हैं, जो कि ये लास्ट में मेंशनड है। और दूसरे में ये है कि पहले हम इस वेरिएबल की वैल्यू को डी कोड करेंगे और जो वैल्यू निकलेगी उसको इस वेरिएबल के अंदर स्टोर कर देंगे प्रीवियस वैल्यू में ऐड करने के बाद। तो यहाँ पर मैंने उसी तरीके से सेम लॉजिक से पहले तो मैंने वेरिएबल नेम जो है वो गेट कर लिया। I think this is very easy to understand now. और वैल्यू भी मैं उसी तरीके से गेट कर रहा हूँ कि अगर तो मल्टीपल वेरिएबल्स हैं तो पहले मैं जो मिडल वेरिएबल है उसकी वैल्यू निकालूंगा और वो वैल्यू मैं यहां पे रखूंगा। अदरवाइज अगर ये सिंगल वेरिएबल वाली ऐड स्टेटमेंट है तो that means कि मुझे वैल्यू में जो नंबर मेंशन्ड है उसको उठा के रख लेना है, रख लिया। उसके बाद जो ये वेरिएबल नेम मैंने ग्रैब किया तो उस वेरिएबल नेम के अगेंस्ट मैंने ये value previous value hash map में से निकाली, करंट वैल्यू जो मैं उसमें ऐड करना चाह रहा हूँ वो ऐड की और वेरिएबल को हैश मैप में मैंने अपडेट कर दिया। तो that so that is very simple now. अगली स्टेटमेंट अगर हम देखें तो वो प्रिंट की है, तो प्रिंट में भी दो किस्म के वेरिएंट्स हमको देखने को मिल रहे हैं यहाँ पे कि या तो हम लिटरल कांस्टेंट को प्रिंट कर रहे हैं या फिर हम एक वेरिएबल की वैल्यू को हैश मैप में से निकाल लेंगे और फिर उसको प्रिंट करेंगे। तो that is very easy to implement now. तो मैंने एक आउटपुट डिस्प्ले करानी है, तो आउटपुट के लिए मैंने एक स्ट्रिंग वेरिएबल यहाँ पे बनाया है और मैं सिंपली चेक कर रहा हूँ कि वेरिएबल है या नहीं। अगर तो वेरिएबल डिफाइंड नहीं है, मीन्स नल है, तो that means कि नंबर प्रिंट के साथ है, तो मैंने सिंपली नंबर को पकड़ा और आउटपुट में रख दिया। लेकिन अगर वेरिएबल नल नहीं है तो that means कि वेरिएबल डिफाइंड है, तो पहले हैश मैप से उसकी वैल्यू निकाल लेंगे। ये मैंने उसकी वेरिएबल को पढ़ा एज एन आर्गुमेंट जो है एज अ की पास कर दिया उसको हैश मैप को, वैल्यू गेट की, उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट किया और आउटपुट में रख लिया और उस आउटपुट को मैंने सिंपली कंसोल पर डिस्प्ले करवा दिया। अब ये सारी लॉजिक तो मैंने अपनी लगा दी जो कि रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली वेरी करेगी। अब हम इसको यूज कैसे करेंगे, तो उसके लिए मेन मेथड के अंदर कुछ हमें थोड़ा सा काम करना पड़ेगा। ये मेन मेथड का मैंने कोड यहाँ पे लिख दिया है, अब इसको गो थ्रू कर लेते हैं क्विकली। एक सिंपल ट्राई कैच का ब्लॉक है और दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये कि ये जो प्रोग्राम जिसको मैंने एग्जीक्यूट करना है या उसको उसका सिंटेक्स मैंने वैलिडेट करना है, तो वो आ, आ, क्योंकि मैंने एक फाइल में रखा हुआ है और उस फाइल का जो पाथ है वो as a command line argument मैं इस अपने प्रोग्राम को फीड करूंगा, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने अपना Lexer का जो है ऑब्जेक्ट क्रिएट किया और उसको मैंने करेक्टर स्ट्रीम्स की फॉर्म में जो है हमारी फाइल जो है वो पास ऑन कर दी। ये इसको टोकनाइज करेगा। टोकनाइज कैसे करेगा, उसके लिए मैंने ये कॉमन टोकन स्ट्रीम का ऑब्जेक्ट क्रिएट किया और उसको ये Lexer का हैंडल मैंने एज एन आर्गुमेंट पास कर दिया, तो इसने इसको टोकनाइज कर दिया। अब टोकनाइज करने के बाद मैंने पार्सिंग स्टार्ट करनी है, तो मैंने उसके लिए Parser का ऑब्जेक्ट अपना क्रिएट किया और उसको ये टोकन स्ट्रीम जो है वो मैंने एज एन आर्ग्यूमेंट पास कर दी। उसके बाद जो मैंने अपना कस्टम लिसनर लिखा है उसको मुझे एज अ लिसनर इस Parser के अंदर रजिस्टर करना पड़ेगा। तो मैंने ये parse dot add parse listener का ऑब्जेक्ट यूज किया है और इसके अंदर एज एन एनोनिमस ऑब्जेक्ट अपना जो माई लिसनर का जो मैंने ऑब्जेक्ट है वो इसमें पास ऑन कर दिया। अच्छा, और इस Parser को स्टार्ट करना है कहाँ से, स्टार्टिंग पॉइंट क्या होगा? जैसे किसी भी लैंग्वेज का हमारा स्टार्टिंग पॉइंट मेन है, आपकी जावा हमेशा मेन मेथड से स्टार्ट होती है। इसी तरीके से मेरा जो प्रोग्राम है वो कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, हमेशा अकॉर्डिंग टू माय Grammar वो इस रूल से स्टार्ट हो रहा है। हमेशा पहली स्टेटमेंट जो चलेगी वो ये चलेगी। तो मैंने इस तरह से अपना प्रोग्राम जो है वो स्टार्ट करना है। तो लिहाजा मैंने ये Parser डॉट प्रोग्राम का मेथड यहाँ पे कॉल कर दिया, तो ये पार्सिंग इसकी चलना स्टार्ट हो जाएगी। अब जैसे कि हमने प्रीवियस वीडियो में इस प्रोग्राम के आउटपुट को एनालाइज किया था, मैंने सिर्फ ये वाली एक स्टेटमेंट जो है वो एडिशनल इसमें ऐड की है जो कि फॉर द टाइम बीइंग सिर्फ असाइनमेंट कर रही है, प्रिंटिंग में कुछ भी नहीं कर रही। तो स्टिल इसकी जो अभी भी आउटपुट है वो 31 और 3 ही आनी चाहिए। उसको चलाने से पहले as a command line argument मुझे इसका एब्सोल्यूट पाथ भी डालना होगा, सो वो भी कर लेते हैं। मैंने क्विकली इसका पाथ जो है फाइल का वो कॉपी किया। कॉपी करने के बाद मैं ये रन कॉन्फ़िगरेशंस में जाके आर्गुमेंट्स में ऑलरेडी वैसे एंटर्ड है और मैंने इसमें इसको एंटर करके और जस्ट मैंने इसको अब रन कर दिया। एंड मेक श्योर कि ये जावा एप्लीकेशन के अंडर जो मेन है, जो क्लास मैंने बनाई थी, ये उसके आर्गुमेंट्स में मैंने पास ऑन करना है। सो लेट्स रन दिस। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आउटपुट में मेरे पास 31 जो उनका आ गया रिजल्ट और जो प्रिंट 3 की स्टेटमेंट है वो भी आ गई मेरे पास। और अब इसको थोड़ा सा अगर हम देख लें तो हमारी ये स्टेटमेंट भी चल गई, तो इसको प्रिंट भी करके देख लेते हैं कि ये प्रिंट सी बिल्कुल ठीक काम कर रहा है या नहीं। तो आप देख सकते हैं ये प्रिंट सी मैंने अब किया तो सी पे यहाँ पे कौन सी वैल्यू असाइन हुई थी, 5 वैल्यू असाइन हुई है, तो यहाँ पे 5 भी प्रिंट इसको करना चाहिए। तो क्विकली इसको चला के देख लेते हैं, तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ये भी चल गया। और एक चेक हम ये भी कर लेते हैं कि अगर मैं जो वेरिएबल जो है उसको लेट्स सपोज सिंगल कैरेक्टर के बजाय मल्टी कैरेक्टर नेम अगर मैं यूज़ करूं, लेट्स सपोज ये मैंने वेरिएबल नेम यहाँ पे यूज़ किया है, तो इट शुड ऑल्सो वर्क। तो अब मैं इसको दोबारा चलाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये भी काम कर रहा है। हाँ, अब अगर मैं कोई सिंटेक्स एरर परफॉर्म करूँ तो क्या ये मुझे उसके बारे में कुछ बताएगा या नहीं बताएगा। अब लेट्स सपोज मैं यहाँ पे गलती ये करता हूँ कि मैंने यहाँ पे भी एक नंबर दे दिया, तो I am assigning a number to a number, तो ये Grammar के रूल्स के अकॉर्डिंगली ये गलत है, तो ये इसको बताना चाहिए मुझे। तो अब अब इसको चला के देखते हैं।
तो आप देख सकते हैं कि ये उसने एरर मैसेज दिया है कि लाइन टू और कॉलम फाइव के ऊपर आपके पास एक मिसमैच आ रही है और प्रोग्राम आपका क्रैश भी कर गया। तो इसको क्रैश से रोकने के लिए कुछ और भी हम काम कर सकते हैं, जिसमें से एक फीचर है कि हम जो कस्टम एरर लिसनर्स हैं वो भी इसके साथ लगा सकते हैं। तो मैं वो भी आपके साथ एक एक्सरसाइज वो भी कर लेता हूँ। उसके लिए मैं एक कंट्रोलर के अंदर एक क्लास जो है वो क्रिएट कर लेता हूँ। Let's name that class my error listener, और ये जो क्लास मैंने इनहेरिट करानी है ये बेस एरर लिसनर से मैंने इनहेरिट करानी है। मुझे इसका कंस्ट्रक्टर नहीं चाहिए। ये मेरे पास क्लास आ गई। इसका एक मेथड है सिंटेक्स एरर के नाम से, उसको मैं ओवरराइट कर लेता हूँ। इस मेथड में आप देख सकते हैं आपके पास काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन आ जाती है। फॉर एग्जांपल लाइन नंबर भी आपको मिल गया, कॉलम नंबर भी आपको मिल गया। तो लेट्स सपोज कि अगर मैं यहाँ पे इसको थोड़ा सा ऑल्टर कर लूँ तो ये एरर लिसनर के अंदर मैंने ये थोड़ा सा अपना CODE जो है वो यहाँ पे इंजेक्ट कर दिया। इसमें मैं simply I am grabbing the line number and column number और उसको मैं कंसोल पे प्रिंट कर रहा हूँ और ग्रेसफुली उसको मैं प्रोग्राम को टर्मिनेट कर रहा हूँ अगर कोई सिंटेक्स एरर आता है तो। अब इसी सिंटेक्स एरर के साथ इसको दोबारा जो है वो एग्जीक्यूट करके देख लेते हैं कि अब ये किस तरह से बिहेव करता है। तो अभी भी इसने सही बिहेव नहीं किया, आउटपुट उसने नहीं दिखाई, क्योंकि अगर आप गौर करें कि मैंने तो कुछ इस किस्म की इसकी ग्रेसफुल एग्जिट भी करवाई है और यहाँ पे तो अभी ये ग्रेसफुल एग्जिट नहीं हुआ, एक्सेप्शन आ गई है और ये वाला मैसेज भी नहीं आया, तो क्या क्या मसला है? हमने जिस तरीके से अपने कस्टम लिसनर को रजिस्टर करवाया, हमने अपने कस्टम एरर लिसनर को भी रजिस्टर करवाना है। तो उसके लिए सिंपली मैं इस Parser के अंदर ऐड एरर लिसनर करूंगा और अपना एरर लिसनर मैंने इसमें रजिस्टर करवा दिया। अब मैं अगर इसको एग्जीक्यूट करूं तो आप देख सकते हैं कि जो CODE मैंने अपने एरर लिसनर के अंदर लिखा था वो अब एग्जीक्यूट हुआ है, उसने ये वाला मैसेज मुझे दिखाया है और एक्सेप्शन भी नहीं आई। तो इस तरीके से आप अपने CODE की एक्सेप्शन हैंडलिंग भी कर सकते हैं, यूजर्स को आप सही मैसेजेस भी दिखा सकते हैं। तो ये एक बिल्कुल बेसिक लेवल की इंट्रोडक्शन थी टू ANTLR. इसके अलावा ये एक बहुत बड़ी फील्ड है। आई होप कि इस वीडियो को देख के एटलीस्ट आप ANTLR को अपनी बेसिक रिक्वायरमेंट्स के लिए यूज ज़रूर कर सकते हैं। वीडियो को आप लोगों ने लाइक ज़रूर करना है, क्योंकि I know कि इस स्पेसिफिक वीडियो के जो व्यूज़ हैं वो इतने ज़्यादा नहीं आने वाले, क्योंकि इस चीज़ को यूज़ बहुत कम लोग करते हैं या बहुत एक्सपर्ट लोग करते हैं, उनके पास ऑलरेडी ये नॉलेज होता है।
ये जो जितनी भी मेरी आर एन डी थी इस काम के हवाले से, वो काफ़ी स्केटेड फॉर्म में आपको इंटरनेट पे मिल जाएगी, लेकिन एक कंबाइंड फॉर्मेट में एक ही जगह पे मैंने इसको कोशिश की एक वीडियो में सम अप करने की। तो आई होप आप लोगों को ये जो मेरी कोशिश है वो अच्छी लगेगी। तो ज़रूर मेरी वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा, और अगर आप लोग किसी भी चीज़ से रिलेटेड कोई ट्यूटोरियल चाहते हैं, आपका कोई स्पेसिफिक टेक्निकल क्वेश्चन है, आप ज़रूर मुझे कमेंट में वो सेंड कीजिएगा। I will definitely look into it. So see you till next video.